प्रिय भक्तों, आज हम सोम प्रदोष व्रत की कथा आपको कहेंगे। सोम प्रदोष व्रत कथा सुनने के बाद मनुष्य के मन में अच्छे विचार आते हैं और सकारात्मकता आती है, इससे सिद्धि प्राप्त होती है और भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद प्राप्त होता है। जो प्रदोष व्रत सोमवार के दिन पड़ता है उसे सोम प्रदोष कहते हैं। और इस प्रदोष व्रत में, सोम प्रदोष व्रत में भगवान शिव और माँ पार्वती की पूजा की जाती है। प्रदोष व्रत जो है त्रयोदशी के दिन रखा जाता है और प्रत्येक महीने में दो प्रदोष व्रत होते हैं। अभी जो हो रहा है यानी कि कल सोमवार को प्रदोष व्रत हो रहा है, इसलिए सोम प्रदोष व्रत इसे कहेंगे। मान्यता है कि इस दिन भगवान शिव की पूजा करने से सभी पापों का नाश होता है एवं मृत्यु के बाद भी मोक्ष की प्राप्ति होती है। इसी तरह प्रदोष व्रत रखने एवं दो गाय दान करने से यही सिद्धि प्राप्त होती है एवं भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो सोम प्रदोष व्रत को करने से मनुष्य में सुविचार और सकारात्मकता आती है। तो आइए जानते हैं सोम प्रदोष व्रत की कथा। एक नगर में एक ब्राह्मणी रहती थी। उनके पति का स्वर्गवास हो चुका था। अब उनका कोई आश्रयदाता नहीं था, इसलिए प्रातः होते ही वह अपने पुत्र के साथ भीख मांगने निकल पड़ती थी। भिक्षा मांगकर ही ब्राह्मणी अपना और अपने पुत्र को पेट को पालती थी। एक दिन ब्राह्मणी जब घर लौट रही थी तो उसे एक लड़का घायल अवस्था में कराहता हुआ मिला। ब्राह्मणी जो थी दयालु थी, वो दयावश उसे अपने घर ले आई। वह लड़का विदर्भ का राजकुमार था। शत्रु सैनिक ने उसके राज्य पर आक्रमण करके उसके पिता को बंदी बना लिया था और राज्य पर नियंत्रण कर लिया था, इसलिए वह लड़का मारा मारा फिर रहा था। राजकुमार ब्राह्मण पुत्र के साथ ब्राह्मणी के घर रहने लगा। एक दिन अंशुमति नामक एक गंधर्व कन्या ने राजकुमार को देखा और उस पर मोहित हो गई। अगले दिन अंशुमति अपने माता-पिता को राजकुमार से मिलाने लाई। उन्हें भी राजकुमार अच्छा लगा, भाग गया। कुछ दिनों बाद अंशुमति के माता-पिता को भगवान शंकर ने स्वप्न में आदेश दिया कि राजकुमार और अंशुमति का विवाह कर दिया जाए। उन्होंने वैसा ही किया। ब्राह्मणी जो थी वो रोज प्रदोष व्रत करती थी। उसके व्रत के प्रभाव और गंधर्व राज की सेना की सहायता से राजकुमार ने विदर्भ से शत्रुओं को खदेड़ दिया और पिता के राज को वो पुनः प्राप्त कर आनंद पूर्वक अपने राज में रहने लगा।
राजकुमार ने ब्राह्मण पुत्र को अपना मुख्यमंत्री बनाया, माने प्रधानमंत्री बनाया। ब्राह्मणी के प्रदोष व्रत करने के महात्म से जैसे राजकुमार और ब्राह्मण पुत्र के दिन फिरे, वैसे ही शंकर भगवान अपने दूसरे भक्तों के दिन फेरते हैं। तो बोलिए हर हर महादेव, जय शिव शंभु।